हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Healthpathy में। आज हम आपको बताएंगे सोने से पहले क्या करना चाहिए। मनुष्य अपने दिन भर की थकान को दूर रखने के लिए 24 घंटे में से कम से कम 8 घंटे बिस्तर पर सोता है। रात में अच्छी नींद नहीं आने से सुबह शरीर सुस्त दुरुस्त भी रहता है और शरीर में कई तरह की बीमारियां भी पैदा हो जाती है। आप में से कितने लोग सुबह उठने के बाद अच्छा महसूस नहीं करते हैं? साल में अगर ऐसा 2 या 3 बार भी हो रहा है तो आपको सोने से पहले कुछ चीज़ें ज़रूर करनी चाहिए। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि कई बार सपने में कुछ सकारात्मक और नकारात्मक चीज़ें दिख जाती है, जिसकी वजह से आपको सुबह उठकर अच्छा नहीं लगता है। बात सिर्फ मानसिक अशांति की नहीं है, बल्कि ये शारीरिक रूप से भी खतरनाक हो सकता है। इसलिए ये ज़रूरी है कि आप इन बाधाओं को अपने जीवन में समाप्त कर दें। तो आइए जानते हैं कि सोने से पहले क्या करना चाहिए। सोने से पहले ये काम ज़रूर करिए। रात में सोने से पहले हमें उन बातों को ज़रूर सोचना चाहिए जो हम अपने जीवन में करना चाहते हैं। ऐसा करने से हम जो सोचते हैं वह पूरा होता है। सोने से पहले कभी भी नकारात्मक बातों को नहीं सोचना चाहिए। रात में कभी भी झूठे मुंह या बिना पैर धोए भी नहीं सोना चाहिए। यानी अगर आपने खाना खा लिया है तो सोते वक्त ब्रश जरूर करना चाहिए। रात में सोने से 3 घंटे पहले ही आपको खाना खा लेना चाहिए और रात में सादा और हल्का भोजन ही करना चाहिए। रात में सोने से पहले कैफीन युक्त पदार्थ जैसे कि चाय, कॉफी आदि पदार्थों का सेवन आपको नहीं करना है जिनमें कैफीन होता है। रात में सोने से पहले किसी भी प्रकार की दालों, एसिडिक फल फ्रूट्स और खटाई या मिठाई, इन चीजों का सेवन नहीं करना चाहिए। रात में सोने से पहले ब्रश करें और अपने फेस को फेस वॉश से जरूर धोएं। अगर आप अच्छी नींद लेना चाह रहे हैं तो सोने से पहले नियमित रूप से अपने इष्ट देव का ध्यान जरूर करें। रात में हमेशा बाईं करवट लेटकर सोएं, इससे अच्छी सेहत रहती है और नींद भी अच्छी आती है। रात में बेड पर जाने से पहले कुछ मिनट की वॉक न सिर्फ आपको अच्छी नींद देगी बल्कि आपको डायबिटीज और हार्ट डिसीज के खतरे को भी कम करेगी। रात को सोने से पहले आपको 1 कप दूध में एक चुटकी हल्दी मिलाकर जरूर पीना चाहिए। हल्दी में एंटी इंफ्लेमेटरी गुण पाए जाते हैं जो आपके पाचन, थकान, शारीरिक कमजोरी और शरीर में होने वाले दर्द से छुटकारा दिलाते हैं। तो दोस्तों, आपको यह जानकारी कैसी लगी हमें ज़रूर बताइएगा और अगर आपको किसी तरह की कोई परेशानी है तो हमें कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार।